नमस्कार दोस्तों, वीडियो को देखने वाले सभी साथियों को मेरा प्रणाम। दोस्तों, Throttle Position Sensor के ऊपर कई वीडियो आपने देखे होंगे या कई बार गूगल में सर्च किया होगा या और भी कहीं से आपने इन्फॉर्मेशन हासिल की होगी। बट दोस्तों, जो आज ऑन प्रैक्टिकल मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा Throttle Position Sensor के ऊपर, जो जानकारी मैं दूंगा वो शायद ही आपने इससे पहले कहीं से हासिल की हो। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों मेरी जो वीडियो होती है वो होती है ऑन ग्राउंड, ऑन प्रैक्टिकल और बिल्कुल गाड़ी के ऊपर। मैं कहीं से कोई देख के नहीं बताता हूँ जो ये सेंसर काम करते हैं, जिस तरह से ये काम करते हैं गाड़ी में और जिस तरह इनको लगाया जाता है, जो फिट करने का तरीका होता है और जो इनकी सेटिंग होती है, वही सब मैं आपको बताता हूँ। फिर जो इसकी थ्योरी होती है उसके ऊपर मैं बिल्कुल नहीं जाता, क्योंकि देखो थ्योरी एक अलग चीज़ होती है और जो प्रैक्टिकल होता है वो एक अलग होता है। तो मैं बात करता हूँ हमेशा प्रैक्टिकल की। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि TP Sensor क्या है, थ्रो यानी कि Throttle Position Sensor क्या है और इसके लगाने की क्या ज़रूरत थी और TP Sensor काम कैसे करता है, जो इसका वर्किंग प्रिंसिपल है वो क्या है और इसके ख़राब होने से गाड़ी के इंजन के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है और आप कैसे पता कर सकते हैं कि गाड़ी का जो है TP Sensor ख़राब है और उस फॉल्ट को आप कैसे दूर कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और उम्मीद है कि आप वीडियो पूरा देखेंगे और जो जानकारी है वो पूरी हासिल करेंगे। तो दोस्तों Throttle Position Sensor जो थ्रोटल की जो पोजीशन है उसको ईसीएम को बताता है कि इस टाइम थ्रोटल कितना खुला हुआ है और ईसीएम क्या करता है, थ्रोटल की पोजीशन के मुताबिक थ्रोटल की पोजीशन के मुताबिक सिलेंडर बोर के अंदर जो है फ्यूल की क्वांटिटी को सप्लाई करवाता है। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको विस्तार से बताता हूँ। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि जब ड्राइवर, जब जो गाड़ी का ओनर है वो एक्सीलेटर पैडल को एक्सीलेट करता है, पैडल को दबाता है, तो उस टाइम क्या होता है, इस तरीके से जो है थ्रोटल ओपन होता है। जब थ्रोटल ओपन होता है तो कितना थ्रोटल ओपन हुआ, मीन्स कितना जो है एक्सीलेट दिया है ड्राइवर ने, तो वो क्या करता है, उस पोजीशन को, उस थ्रोटल की पोजीशन को सेंस करके ईसीयू को सिग्नल देता है कि अब थ्रोटल इतना खुला हुआ है। तो उस टाइम क्या करता है, जो ईसीयू क्या करता है, उसकी पोजीशन को सेंस करके, उसकी पोजीशन थ्रोटल टीपी जो थ्रोटल की पोजीशन को सेंस करके ही फ्यूल को क्या करता है, फ्यूल रेल में भेजता है और इलेक्ट्रॉनिक इंजेक्टर के द्वारा सिलेंडर बोर में इंजेक्ट करवाता है, जिससे क्या होता है कि हमारी गाड़ी जो है स्मूथली रन करती है, ड्राइवर के अकॉर्डिंग जो है गाड़ी रन करती है। जितना वो एक्सेलेरेट करता है उतनी ही गाड़ी स्पीड पकड़ती है, उतना ही पिकअप लेती है। दोस्तों ये सेंसर जो है इसकी मैं लोकेशन आपको बता दूं, ये थ्रोटल बॉडी के ऊपर लगा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये है थ्रोटल बॉडी ये, और ये है ये सेंसर, और ये लगा है थ्रोटल बॉडी के ऊपर, और ये है इसका कपलर। ये देखिए दोस्तों, इस कपलर के थ्रू ये कनेक्ट है। और जब हम थ्रोटल को एक्सेलेरेट करते हैं, जब हम एक्सेलेटर पेडल दबाते हैं, तो उस टाइम क्या होता है कि ये सेंसर जो है हमारा थ्रोटल की पोजीशन को कितनी ओपन हुआ है, जो थ्रोटल है वो कितना ओपन हुआ है, वो सिग्नल देता है ईसीयू को, और ईसीयू उसके मुताबिक फ्यूल सप्लाई करवाता है सिलेंडर बोर में। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि TP Sensor ख़राब होने से गाड़ी के इंजन के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, अगर TP Sensor हमारा काम नहीं करेगा, जब Throttle Position Sensor ख़राब हो जाता है, तो उस टाइम क्या होगी कि गाड़ी की जो सबसे जो पहला फॉल्ट आएगा दोस्तों, वो होगा कि गाड़ी की जो आइडल रनिंग है वो ख़राब हो जाएगी, जो आइडल रनिंग है वो रफ़ हो जाएगी, रफ़ आइडलिंग हो जाएगी गाड़ी की। कई बार क्या होगा, ये गाड़ी का जो आइडल स्पीड है वो बिल्कुल बढ़ जाएगी, एकदम अचानक से बढ़ जाएगी। जब आप गाड़ी रोकोगे, कहीं स्पीड ब्रेकर पे गाड़ी रोकोगे, उस टाइम क्या होगा कि आपकी गाड़ी की जो आइडल रनिंग है आप बड़ी लगेगी, जैसे आपको लगेगा कि मैंने एक्सेलेटर पैडल दबा रखा है, बट दोस्तों एक्सेलेटर पैडल आपने नहीं दबाया होगा। तो ये भी एक कारण है कि TP Sensor ख़राब होने का। दूसरा क्या होगा दोस्तों कि आइडल स्पीड जो है बिल्कुल कम हो जाएगी, आपकी गाड़ी बंद हो सकती है। जैसे ही आपने क्लच दबाया, एक्सेलेटर छोड़ा, तो आपकी गाड़ी क्या होगी, बंद हो जाएगी। तो ये भी एक कारण है TP Sensor के ख़राब होने का। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि TP Sensor को आपने चेक कैसे करना है। TP Sensor का आपने क्या करना है, कपलर को रिमूव करना है, और कपलर को रिमूव करके आपने जैसे ही कपलर को आप रिमूव करोगे TP Sensor से, उस टाइम क्या होगा कि आपका जो एक्सेलेरेशन है वो बढ़ जाएगा, इंजन की जो स्पीड है वो बढ़ जाएगी। तो उस टाइम आपने क्या समझना है कि आपका TP Sensor काम कर रहा है। दोस्तों फिर आप जब जैसे ही TP Sensor का कपलर लगाओगे तो क्या होगा कि जो कि जो आपकी गाड़ी की स्पीड जो बढ़ी हुई थी वो अचानक से कम हो जाएगी। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो सेंसर है वो सही है। अगर TP Sensor के कपलर को निकालने और लगाने से गाड़ी के ऊपर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ रहा है, गाड़ी की स्पीड का स्पीड के ऊपर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ रहा है, तो it means आपका जो TP Sensor है वो ख़राब है। और दूसरा जो आपको प्रॉब्लम आएगी TP Sensor के ख़राब होने से, वो होगा आपका गाड़ी का माइलेज कम हो जाना। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपकी गाड़ी बिल्कुल भी माइलेज नहीं देगी, क्योंकि TP Sensor जो है ख़राब होगा तो आपकी गाड़ी माइलेज नहीं देगी। वो इसलिए नहीं देगी क्योंकि TP Sensor होगा ख़राब, तो ईसीयू को पता नहीं चलेगा, ईसीएम को पता नहीं चलेगा कि इस टाइम थ्रोटल कितना खुला है, क्योंकि जब थ्रोटल कम भी खुला होगा तो ईसीयू क्या करेगा, अपनी मर्ज़ी से ही फ्यूल फ्यूल रेल में पेट्रोल को जो फ्यूल रेल है उसमें सप्लाई कर देगा और सिलेंडर बोर के अंदर भेज देगा, जिसके कारण क्या होगा कि आपका जो एवरेज है, जो माइलेज है वो बहुत कम हो जाएगी, आपकी गाड़ी जो है अंधाधुंध पेट्रोल पिएगी। और जो तीसरा जो इफ़ेक्ट आपके इंजन के ऊपर पड़ेगा वो ये पड़ेगा कि आपकी गाड़ी जो है वाइब्रेशन करेगी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपकी गाड़ी वाइब्रेशन करेगी। वो इसलिए करेगी क्योंकि जो एयर और फ्यूल का मिक्सचर है वो सही तरीके से नहीं, उसकी जो रेशो है वो वेरिएशन नहीं करेगी। जी हाँ दोस्तों, जो एयर और फ्यूल की जो रेशो है उसमें बिल्कुल वेरिएशन होगा और आपकी गाड़ी क्या है स्मूथली नहीं चलेगी, इंजन जो है वाइब्रेशन करेगा, जैसे हम बोलते हैं ना धड़ धड़ करेगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपका इंजन, गाड़ी का इंजन जो है वो वाइब्रेशन करेगा। और सबसे बड़ा कारण एक और है दोस्तों कि आपको ये गाड़ी कहीं भी रास्ते में धोखा दे सकती है, कहीं भी जाके आपकी गाड़ी, क्योंकि कभी इसकी बहुत सारी स्पीड बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी या गाड़ी बंद हो सकती है। तो दोस्तों इसको इसको चेक करने का जो तरीका है, सबसे पहले तो आप क्या करें कि स्कैन टूल लगा के चेक कर सकते हैं, नहीं तो जैसा कि मैंने आपको बताया कपलर रिमूव करके और लगा के आप इसको चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर सेंसर आपका ख़राब है तो सिंपल सी बात है, आप उसको सबसे पहले रिप्लेस करवा लें, कहीं अच्छे मैकेनिक के पास जाके या एजेंसी में जाके उसको रिप्लेस करवा लें। नहीं तो आप इसका जो कपलर है उसको चेक कर सकते हैं, या कहीं वायरिंग है वो तो नहीं निकली हुई है उसको चेक कर सकते हैं आप। या कई बार हमारा कपलर जो है वो निकल जाता है तो आप उसको कपलर को अच्छे से वहाँ पे दबा के लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं करते यार आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि हमारा मनोबल बढ़ा रहता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।